नमस्कार दोस्तों आउट सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम दो रंग का ये खुबसूरत सा डिजाइन बनाएंगे जिसे आप बच्चों के स्वाटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, चाहें किसी भी मन्चाय प्रोजेक्ट में बना सकते हैं इसे बनाने के लिए पांच के मल्टिपल में फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा तो आएए देखते हैं ये कैसे बनेगा बॉर्डर बनाने के बाद आप अपने प्रैमरी कलर से सभी फंदे सीधे बनेंगे और पीछे से भी सभी फंदे सीधे बनेंगे ताकि एक उल् सीधा बनाएंगे यह हमारा ऐसे टीच है अगला फंदा उतार लेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे अगला उतार लेंगे फिर नेक्स्ट सीधा फिर उसके बाद अगला स्लिप कर लेंगे फिर पांच फंदे सलाई में दो बार उन लपेटते हुए सीधा बनेंगे एक दो तीन चार पांच अगला फंदा स्लिप करेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे फिर अगला स्लिप करेंगे फिर सीधा फिर स्लिप फिर अगले पांच फंदे सलाई में दो बार उन लपेटे हुए सीधा बुनेंगे तीन चार पांच अगला फंदा स्लिप करेंगे फिर सीधा बनेंगे फिर स्लिप करेंगे फिर सीधा बनेंगे फिर स्लिप करेंगे इन्हीं दसोर फंदों को पूरी सलाई में दोहराना है अगले पांच फंदे स्लाई में दो बर उन लपेटते हुए सीधा बनेंगे लास्ट फंदा स्लिप कर लेंगे पीछे से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे पीछे से पांच फंदो को खोलेंगे लपेटते हुए पांच फंदो को खोलेंगे और इन्हें एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर उन सलाई में लपेटेंगे इन्ही में एक और उल्टा फंदा फिर उन सलाई में लपेटेंगे और फिर इन्ही में एक और उल्टा फंदा बनाएंगे slip की हुए फंदे को slip करेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे उन अपनी ओर करेंगे slip की हुए फंदे को slip करेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे उन अपनी ओर करेंगे slip की हुए फंदे को slip करेंगे फिर अगले पांच फंदों को खोलेंगे और एक साथ लेते हुए पहले उल्टा बनाएंगे फिर उन स्लाई में लपेटेंगे इन्ही में एक बार और उल्टा फिर उन स्लाई में लपेटेंगे और एक बार और उल्टा यानि पांच फंदे से पांच फंदा बना लिया slip के हुए फंदे को slip करेंगे और उन दूसरी ओर करेंगे अगले फंदे को, बुने हुए फंदे को सीधा बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे slip के हुए फंदे को slip करेंगे उन दूसरी ओर करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे स्लिप की हुए फंदे को स्लिप करेंगे और लपेटे हुए पांचों फंदों को खोल लेंगे और इनसे उल्टा बुनते हुए पांच फंदा बनाएंगे एक फंदा बना लिया उन स्लाई में लपेटा एक फंदा और बनाया तीन हो गए उन स्लाई में लपेटा और और उल्टा बना तो पांच फंदे हो गए अगला फंदा स्लिप करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा बनेंगे फिर उन अपनी और करेंगे slip कि हुए फंदे को slip करेंगे बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे slip कि हुए फंदे को slip करेंगे और last फंदे को उल्टा fifth row और front side अपने primary color से सभी फंदे सीधे बुनेंगे आजवी लाइन में सभी फंदे सीधे बुन लिये गया है और अब छठी लाइन back side सभी फंदे सीधे ही बुन लिये जाएंगे पहला फंदा उल्टा बुनेंगे आउता लेंगे और बाकी फंदो को सीधा बुनेंगे और लास्ट फंदा को भी बुल्टा बुनेंगे सात्वी लाइन और सामने से तूसरे रंगे उनसे पहला फंदा बुनेंगे या उतार लेंगे फिर अगले पांच फंदे सलाए में दो बार उन लपिटते हुए सीधा बुनेंगे अगले फंदा उतारेंगे फिर सीधा फिर उतारेंगे फिर सीधा फिर उतारेंगे फिर अगले पांच फंदे इन्ही दसो फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है पहला फंदा एस्टिच है और बाकी दसो फंदो को पूरी लाइन में दोराना है अब अगले पांच फंदे इसलाई में दो बार उनलपेटते हुए सीधे बुने जाएंगे अगला फंदा उतारेंगे फिर सीधा फिर उतारेंगे फिर सीधा फिर उतारेंगे नेक्स्ट पांच फंदे सलाए में दो बार उनला पिरते हुए सीधा बुनेंगे तीन चार पांच अगला उतारेंगे फिर सीधा फिर उतारेंगे फिर सीधा फिर उतारेंगे फिर सीधा पहला फंदा उतार लेंगे उतारा हुआ फंदा slip करेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे फिर उतार लेंगे फिर सीधा बुनेंगे फिर उतारा हुआ फंदा उतार लेंगे फिर पांच फंदो को खोलेंगे और पांचों फंदो को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर उन सलाई में लपेटेंगे एक और उल्टा फंदा फिर उन सलाई में लपेटेंगे और एक और उल्टा फंदा पांच फंदे से पांच फंदा बना लिया स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे उन दूसरी और करेंगे बुना हुआ फंदा सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे और उन्हें एक साथ लेते हुए एक उल्टा, फिर उन सलाई में लपेटा, एक बार और उल्टा, फिर उन सलाई में लपेटा और एक बार और उल्टा, पांच फंदे से पांच फंदा हो गया, लपेटा किया हुआ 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 में रगावन से पुदत को कि खुलें गें। और इनसे पूल्टा पुनते हुए पाँच खुलें। इसे पासी खुलGot भिजु अगला दूसरे रंके उन से सभी फंदे सीदे बुन लिये जाएंगे और पीछे से भी सबी फंदे सीधे ही बुन लिये जाएंगे देखिये फ्रेंट्स डिजाइन त्यार है आर्ट लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है और इन ही आठो लाइनों को दोहराने से डिजाइन अपने आप बनता चला जाएगा सामने से ये ऐसा दिखाय दे रहा है और पीछे से डिजाइन आपके सामने है इसे आप अपने स्वेटर में डालिए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए मेल आइकन दबाईए ताकि मेरा वीडियो आपको सबसे पहले मिले वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद